अब सब ठीक होंगे, नमस्ते, तो यहां पर यह कोटन का कपड़ा है, 30 by 18 inches का, इसमें है चोटे-चोटे डोट, वो बहुत ही प्रिटी है, और इसी कपड़े का रियूज करेंगे, और देखें, यहां पर 12 by 5 inches का, यह दो पार्ट हमने लिये हैं, देख लीजे, और यहां पर ह पार्ट लेना है पहले वाला, इसे यहां पर ऐसे प्लेटे लेते जाए, इस तरीके से, ठीक है ना, और स्टीज कर लीजिए, देखें, यहां पर ऐसे, अब ना, इसे यहां से फोल्ड कर लीजिए, ऐसे, देखें, इस तरीके से आपको फोल्ड करना है, स्टीज कर और फ्रेंस आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीस लाइक शेर और सब्सक्राइब चरू किजेगा और हमारी फेमिली वन मिलियन तक पहुचने वाली है तो प्लीस जल्दी से जल्दी सेर करें और वन मिलियन तक पहुचा दीजिए और यहां पे दोनों पार्ट हमने ऐसे ही रेडी कर लिए है आप देख सकते हो तो यहां पे साइड में हम स्टीज कर लेंगे फिर ना इसे सीधा कीजिए नीचे से ऐसे फॉल्द कर लीजिए और अब ना मैंने 20 x 26 इंचिस के यह कपड़ा लिया है इसे आपको ऐसे फॉल्ड कीजिएगा देखिए ऐसे बड़ा सा बेल्ट बनाना है आपको और इसे दो पार्ट में डिवाइट कर लीजिए और यह एट साल की बेबी के लिए बना रही हूं और यहां पे आपको दोनों साइट से टू इंचिस पे माग कर लेना है ठीक है ना तो अब यह जो बोडर है इसे ऐसे दखिए और स्टीज कर लीजिए जैसे मैं कर रही हूं वहां पे वैसे ही कर लीजिए और यहां पे भी आप स्टीज कर लीजिए तो यह भी हमारा काम हो चुका है अब सेम बेक साइट का जो पार्ट है वो सामने की साइट आपको अटेज करना है हमने वहां पे भी मार्क कर लिया है तो यहां पर ऐसे आप स्टीच कर लीजिए बहुत इजी है जटपट से बन जाता है और घर्मी में आपको बहुत ही काम आने वाला है घर्मी में आपको बहुत अच्छा रहेगा ये तो देखे और ये फ्लावर्स मैंने प्रांसी के फ्रॉक में जो पड़ा था आपको कैसा लगा बताना जरूर ऐसे आइडिया के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई जय पारत वंदे मात्रम